अस्सलाम वालेकुम how are you all? Hope so you are good. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है sentence स्ट्रक्चर कि sentence आखिर बनता कैसे है और इसका मकसद क्या है, हम sentence आखिर बनाते क्यों हैं। अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और इसको लाइक करें अगर आपको वीडियो पसंद आती है और इसको लाजमी शेयर करें, ठीक है। अब हम अपना आज का लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं कि sentence स्ट्रक्चर आखिर होता क्या है। आपको ये बात तो पता होगी कि डिफरेंट अल्फ़ाबेट मिलकर एक वर्ड बनाते हैं, ठीक है, एक लफ्ज़ बनाते हैं। इसी तरह डिफरेंट जो अल्फाज होते हैं उनको मिलाकर एक जुमला बनता है। अगर मैं इसको उर्दू के आसान अल्फाज में बात करूँ कि हरूफ़ तहज्जी जो होते हैं यानी अलिफ़ बे के वर्ड्स मिलकर एक लफ्ज़ बनाते हैं, लफ्ज़ मिलकर एक जुमला बनाते हैं। इसी तरह अगर मैं इसको इंग्लिश में ले आऊँ, इंग्लिश में भी सेम ऐसा ही है, अल्फ़ाबेट ए बी सी मिलकर एक वर्ड बनाते हैं, ठीक है। जैसे कोई भी run, R U N run, अब ये वर्ड जो होते हैं ये वर्ड मिलकर एक sentence बनाते हैं, इजी सी बात है। अब इसकी डेफिनेशन अगर मैं आपको बताऊं, a group of words which convey a purposeful meaning, ठीक है। अब आपको समझ आ गई कि वर्ड का ऐसा मजमुआ जो एक बामकसद अल्फाज या उसका मीनिंग दें उसको हम sentence कहते हैं। अब sentence बनाना क्यों ज़रूरी होता है? ताकि हम अपनी बात को दूसरे फ़र्द को अच्छे तरीके से कन्वे कर सकें, इसलिए हम एक sentence बनाते हैं। अब यहाँ पे बात आ जाती है, कहा जाता है कि हमेशा सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, ये फार्मूला हमेशा बताया जाता है, ठीक है, ये फार्मूला भी बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसके अलावा और भी फार्मूले हैं जो मिलकर sentence को कंप्लीट करते हैं। अब सब्जेक्ट अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ डिफ़ाइन कर दूँ इजी वर्डिंग में, हमेशा सब्जेक्ट जो होता है, जो बंदा काम कर रहा है उसको हम सब्जेक्ट कहेंगे। वर्ब हमेशा कोई भी काम होता है उसको हम हमेशा वर्ब कहते हैं, और ऑब्जेक्ट वो होता है जिस पर काम किया जा रहा है। जैसे मैं लिख रही हूँ, अब इसमें मैं क्या है सब्जेक्ट, लिखना क्या है वर्ब, और लिख रही हूँ कॉपी पर लिख रही हूँ तो वो क्या हो गया, कॉपी पर लिखना ऑब्जेक्ट। अब इसी तरह अगर हम इसकी माँ किचन में खाना पकाती है, अब इसमें सब्जेक्ट क्या हो गया, माँ, पकाती है वर्ब, कहाँ पका रही है वो, किचन में, तो ये क्या हो गया ऑब्जेक्ट। अगर इसको हम एक और एग्जांपल ले लें, मैंने कॉपी पर ख़त लिखा, ठीक है। अब इसमें सब्जेक्ट क्या हो गया? मैं। लिखना क्या हो गया? वर्ब। किस पर लिखा? कॉपी पर लिखा। अब ये आप देख लें कि एक sentence इजीली बन गया, लेकिन इसके अलावा भी और भी तरीक़ों के साथ हम sentence को बनाते हैं, ठीक है। वो अब हम इसकी आगे मोर पार्ट्स को पढ़ते हैं। अकेले सब्जेक्ट और वर्ब मिलकर भी एक sentence बनाते हैं। लाइक that she runs, ठीक है, she runs, ये भी एक sentence बन गया, इसमें एक मीनिंग आपको मिल रहा है। इसी तरह दे प्ले, दे प्ले। इसी तरह आगे आ जाएं तो सब्जेक्ट, वर्ब और, और ऑब्जेक्ट, वही बात आ गई जो मैंने आपको पहले बताई कि सब्जेक्ट जो बात कह रहा है या कोई काम कर रहा है, वर्ब काम है, और ऑब्जेक्ट वो जिस पर काम किया जा रहा है। She eats orange, ठीक है, we play cricket. Understood. Number three पे आ जाता है subject, verb, adjective. I am hungry. अब आप देखें कि इसमें जो एडजेक्टिव है वो कोई भी जो वर्ब है उसको मोर अच्छे तरीके के साथ डिफाइन कर रहा होता है, ठीक है। अब I am hungry, it is dirty. Next आ जाए फोर पे सब्जेक्ट, वर्ब और नाउन। नाउन जो होता है वो आपको सबको पता है वो क्या है, पर्सन, प्लेस और थिंग के नेम को हम क्या कहते हैं, noun. She is a news anchor, ठीक है, she subject आ गया, इधर वर्ब को हमने यूज़ किया इज़, ठीक है, इज़ इसमें क्या है वर्ब, और नाउन इसमें क्या है न्यूज़ एंकर। नाउन में आपको पता है पर्सन, प्लेस और थिंग तीनों के नेम्स आ सकते हैं। I have a doll. Yes, fifth में हम आ जाएं, इसमें हमारे पास आ जाते हैं सब्जेक्ट, वर्ब और एडवर्ब। अच्छा, अब she runs fast. अब एडवर्ब क्या होता है, किसी की क्वालिटी को और अच्छे तरीके से डिफाइन कर रहा होता है। She speaks nicely. Thank you for watching this video. अगर आपको मेरी वीडियो समझ आई है तो प्लीज़ इसको लाइक लाजमी कीजिएगा।